एक तरह सितंबर के महीने को सरकार कुपोशन दूर करने के लिए राश्रे पोशन माह के तौर पर मना रही है दूसरी तरह भारत के आदिवासी बच्चों में कुपोशन लगातार बढ़ रहा है इन बच्चों में कुपोशन की मातरा अन्य बच्चों से ज्यादा है और पिछले 10 साल में बत्तर हुई है लगभग 70 फीसदी आदिवासी बच्चे कुपोशन का शिकार हैं ये एक सरकारी रिपोर्ट में सामने आया है भारत के सिर्फ 29 फीसदी आदिवासी बच्चों को पोशक आहार मिल पाता है पोशक आहार और प्रोटीन्स, कैलोरीज और विटिमिन्स जैसे तत्वों का सेवन इन बच्चों में पिछले 10 साल में कम हुआ है स्वास्थ मंत्राले और जनजातिय कार्य मंत्राले द्वारा दो हजार तेरा में अभय बांग की अगुवाई में बनाई गई 12 सद से कमिटी की रिपोर्ट में ये सच सामने आया है प्रोटीन और एनरजी की संतुलित मात्रा के आहार का सेवन आदिवासी आबादी में बहुत ही कम है सिर्फ 29 से 32 फीसिदी बच्चे और 63 से 74 फीसिदी व्यस्क पुरुष और महिला पोशक आहार का सेवन करते हैं 75 फीसिदी गर्ववती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं में प्रोटीन और कैलिरी इस दोनों की कमी पाई गई है ये आकड़ा अनुसूचित जातियों समेथ बाकी सभी समुदायों में सबसे ज्यादा खराब है रिपोर्ट का कहना है कि इस कुपोशन का बड़ा कारण है देश भर में आदिवासियों को जंगलों से दूर रखना तेजी से जंगलों का कटना और वन कानून जो आदिवासियों के लिए वन उपच की पहुँच को कम कर रहे हैं ऐसे कानून आदिवासियों से इनका भोजन, चारा, घर, रोजी रोटी और आजेविका चीन रहे हैं रिपोर्ट का ये भी कहना है कि 2006 में वनाधिकार कानून आने से पहले तक आदिवासियों को वनसमपदा से वन्चित रखा गया था जिसका असर गरीवी और कुपोशन था हाला कि 10 साल बाद आज भी इस कानून को लागू करवाने के लिए देश भर के वनसमपदाय प्रदर्शन करते रहते हैं सादिक अतिवारी गो न्यूज